खबर बागपत से है जहां चलती बिजली में ट्रांसफर का सारा समान चोरी हो गया आपको बता दें कि पूरा मामला बागपत के गांग लोली गाउ का है जहां 11,000 लाइन के 200 किलो वाट के ट्रांसफर के अंदर से तेल और तामभा जैसी कीमती चीजे निकाली और वहां से चोर फरार हो गए जिससे डेड़ सो घरों की बिजली गुम हो गई ग्रामिन संजीव राटी ने डायल 112 को सूचना देकर पूरे मामले से अवगत कराया वहीं यह भी बताया गया कि इससे पहले भी कई बार इस ट्रांसफर में चोरी हो चुकी है आज तक चोरों का कोई भी सुराग नहीं लगा ग्रामिनों का कहना है कि जल से जल ट्रांसफर नहीं मिला तो बिजली घर का घहराव किया जाएगा लगातार तीन बार चोरी होने से ग्रामिन काफी गुसाय नजर आ रहे है बिजली विभाग के खिलाफ नारे बाजी और विरोध भी किया गया आपने आसपास की सभी छोटी बड़ी खबरे देखने के लिए Average 24 News को सब्सक्राइब सरूर करें अब भास कट्या परशुबी तुखी है पता नहीं जाने की लोग प्रिशान कर रहे एसा माद इस्ता तो है गाहूं के अनना घुमरे तो चोरी कर रहे पहले जी कही बार ऐसा हुआ प्रिशान ने का सामना करना पड़े पोश्यों को भी आम आजने को जन्षिव को सब परिशान हो जाए ताहँ की सूच ना पुलिस पाफ पर आगा जिया और मोट के पुलिस आई जात चल रही और मैं चाव जल्दी से जल्दी ये पुलीसिस का समदान भाग समदान करें और कोश्रों कुमारा चारा मिलें रिशा में सरकार्ष का पठोर कदम उठावें दर्मेंदर राठी अच्छा गाउं में ट्रास फारम पर चोरी हुए है क्या पूरा मामल है चोरी तो अलाकरण हो रहा है जीवतेया सरकार चल्दी नोगे चोर चोर रुगे किस्वानियों गंडी टोली यां मारेगा हम चोरी ओली ट्रास फारमर यां चोरी ओली और जी बिजली के स्टार केविल ये कट लग रहे इन पंकुस लगावे नहीं तर सरकारे खिलाब हल्ला ब में प्रछा आशन्येकरि अभा या किसी बिजली वडिया करवई है या किसी गाम वडिया ने तर्वाइं कोई क्रेन चाहिए नहीं प्रया है किसी अधिकारी को सूच ना डियाए अधिकारी सो नंबर उसके मैं मुस्का पाई थी प्र समयधान तो कुछ नहीं यह जन्यों ट कर दो दोर भखगा दोराओव कर दalgान कि ऩ llग इन गजभाटू। करदोराओड़। कर दो रजा जिल में से दो बारे।